नमस्कार दोस्तों, स्वागत करती हूँ आप सभी का EXAMACHIEVEMENT में। आशा करती हूँ आप सभी अच्छे होंगे और स्वस्थ होंगे। इसी के साथ दोस्तों मैं आज अपनी वीडियो में लेकर आई हूँ बंगाल शैली के चित्रों का अध्ययन। ये होने वाली है class 12th के PAINTING SUBJECT के स्टूडेंट्स के लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट वीडियो, क्योंकि इसके अंदर है सॉल्यूशन आपके बंगाल शैली के चित्रों का अध्ययन चैप्टर का, जो बहुत जल्दी से आपको नहीं मिलेगा कहीं पर भी। तो शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से। यात्रा का अंत नामक कृति में चित्रकार ने किन वेदनाओं को प्रकट किया? तो यात्रा का अंत नामक कृति में चित्रकार ने एक थके हारे व भूखे प्यासे ऊंट की मनोदशा व कष्टों को उसकी आधी खुली आंखों से तथा निढाल पड़े हुए शरीर से दिखाया है। किसमें? यात्रा के अंत चित्र में। ऊंट की पीठ पर लदा हुआ भारी बोझ मालिक द्वारा किए जा रहे चरम शोषण व जुल्मों का प्रतीक दिखाया है गया है, मतलब चित्रकार ने दिखाया है। क्वेश्चन नंबर दो है, शिव और सती नामक चित्र के कलाकार कौन है? तो ये तो बहुत छोटा सा प्रश्न का आंसर है, नंदलाल बोस। क्वेश्चन नंबर तीन, बंगाल शैली के चित्र शिव और सती के बारे में विवरण दीजिए। तो चित्र का नाम है शिव और सती, चित्रकार नंदलाल बोस। आधुनिक काल का ये चित्र माना जाएगा। इसकी शैली है बंगाल शैली। उन्नीस सौ सैंतालीस में ये चित्र बना है और आज की डेट में राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली में रखा गया है। इस चित्र में कलाकार ने भगवान शिव और माता सती से संबंधित एक पौराणिक घटना को दिखाया है। पौराणिक घटना मतलब जो हमारे ग्रंथों में लिखी गई होती है उसको हम पौराणिक बोलते हैं। शिव को बैठी हुई मुद्रा में उन्होंने दिखाया है और सती का मुरझाए हुआ चेहरा असहाय भाव से निहारते हुए यहाँ पर शिव को चित्रित किया है चित्रकार ने। अपने बाएं हाथ से भगवान शिव ने सती के शरीर को सहारा दिया हुआ है और सती उनके बाएं घुटने पर मूर्छित अवस्था में लेटी हुई हैं। उन्होंने गले, कान, बाजू व कलाई पर आभूषण पहने हुए हैं। हल्के लाल रंग की साड़ी है माता सती की। शिवजी ने सिर के पीछे एक हल्के पीले रंग का आभा मंडल दिखाया गया है। उनका जो मस्तक है वो सफ़ेद रंग से उजला दिखाया गया है। उनके जो बाल हैं कुछ जूड़े की तरह बंधे हुए हैं तथा कुछ उनके दोनों कंधों पर बिखरे हुए दिखाए गए हैं।
शिव ने अपने गले में हार और सांप को धारण किया हुआ है। उनका धड़ थोड़ा सा भारीपन लिए हुए है। धड़ मतलब शरीर का ऊपरी हिस्सा। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर फोर पे। चित्र शिव व सती की विशेषताओं का वर्णन कीजिए। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों ये। इस तरह से किसी भी चित्र की विशेषता आपसे पूछ सकते हैं तो आप उसके अंदर लगभग कुछ कुछ इन्हीं पॉइंट्स को डाल सकते हैं, चाहे चित्र आपका कोई भी हो। ऐसा नहीं है अगर टेम्परा पद्धति में बना है तो आप टेम्परा पद्धति बोलोगे, लेकिन क्योंकि शिव और सती चित्र वॉश पद्धति में बना है तो हम इसकी विशेषता बताएंगे। सबसे पहली वॉश पद्धति। नंदलाल बोस ने चित्र शिव व सती को वॉश पद्धति में बनाया है और कुछ कुछ टेम्परा पद्धति का भी टच उन्होंने यहाँ पर दिया है और यही बंगाल शैली की सर्वप्रमुख विशेषता है। दूसरी विशेषता है रहस्यमयी वातावरण। तो कलाकार ने वॉश पद्धति के साथ साथ धूमिल रंग यानी कि पीला, भूरा और बैंगनी रंगों का प्रयोग करके चित्र को रहस्यमयी वातावरण प्रदान किया है, वेदनापूर्ण दिखाया है। तीसरा हो जाएगा आपका विषय। तो नंदलाल बोस ने ये चित्र पौराणिक विषय पर बनाया है, ये आपको आप ऊपर क्वेश्चन में पढ़ चुके हैं। चौथी विशेषता है लयात्मक रेखांकन। तो कलाकार ने अजंता व मुगल के समान यहाँ पर कोमल व लयात्मक रेखाओं का प्रयोग अपने इस चित्र में किया है। आ जाता है पांचवा पॉइंट, रंग। तो जल रंग का वॉश व टेम्परा पद्धति में कलाकार ने यहाँ पर प्रयोग किया है और अपने चित्र को विशिष्टता प्रदान की है। क्वेश्चन नंबर पाँच, शिव और सती नामक चित्र के रंग संयोजन का वर्णन कीजिए। तो रंग संयोजन हो जाता है कागज पर पीला, भूरा, बैंगनी तथा लाल रंगों की विभिन्न आभाओं के प्रयोग से निर्मित यह एक नाटकीय चित्र कलाकार ने प्रस्तुत किया है। चित्र के पृष्ठभाग में भूरे व पीले रंगों की विभिन्न हल्की व गहरी आभाओं का प्रयोग भी कलाकार ने किया है, जो कि बैंगनी, भूरे तथा सफेद रंग की आभाओं के साथ घुमावदार धरातल पर एकाकार होती दिखाई पड़ रही हैं। चित्र का जो अग्रभाग है यानी कि आगे वाला भाग है, पृष्ठ भाग मतलब पीछे वाला भाग, और जो आगे वाला भाग है उसमें उसने बैंगनी, भूरे व सफेद रंगों का मिश्रण से चित्र बनाया है और कहीं ना कहीं अस्पष्टता या धूमिलता चित्र में लेकर आए हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स, शिव और सती नामक चित्रों के संयोजन व्यवस्था पर टिप्पणी करो या वर्णन करो। तो ये आ जाएगा। ये देखिए जिस तरह से शिव और सती पर क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं, इस तरह से कोई भी क्वेश्चन हो सकता है, यात्रा का अंत भी हो सकता है, धूमिल राधिका हो सकता है, या फिर जो आपका राम गोपाल विजयवर्गीय का चित्र है मेघ बना रखे हैं उन्होंने उसमें, उसकी डिटेलिंग आएगी अभी। तो कोई भी चित्र आपसे पूछा जा सकता है। तो यहाँ पर पूछा जा रहा है कि शिव और सती नामक चित्र की संयोजन व्यवस्था पर वर्णन कीजिए। तो शिव और सती नामक चित्र में मुख्य आकृति शिव और सती की है, जिसको धरातल के बाईं ओर किंचित ऊंची क्षितिज रेखा, क्षितिज रेखा दोस्तों होती है मतलब जमीन, धरती जहाँ पर खड़ा हुआ जाता है, बैठा जाता है या चीज़ों का निर्माण किया जाता है, उसको क्षितिज रेखा बोलते हैं। जैसे कि मुगल लघु चित्र शैली में क्षितिज रेखा थोड़ी सी ऊंची होती थी, लेकिन जो हमारे भारतीय कला रही हैं जैसे राजस्थानी या पहाड़ी, उसके अंदर क्षितिज रेखा हमारी नीचे रही है और सबसे ज़्यादा क्षितिज रेखा नीचे रही है हमारी पहाड़ी कला में। तो यहाँ पर कहीं ना कहीं कुछ कुछ मुगल कला जैसा क्षितिज रेखा को थोड़ा ऊपर कलाकार ने दिखाया है। तो दोस्तों क्षितिज रेखा के बाद आ जाते हैं कि धरातल के बीच में यहाँ पे इन आकृतियों को बना गया, बनाया गया है। कलाकार ने चित्र में हर तरह के संयोजन के सिद्धांत का प्रयोग किया है, चाहे वो रेखा हो, रंग हो अथवा रूप हो। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर सात पे, राधिका चित्र पर संक्षिप्त टिप्पणी कीजिए। तो राधिका चित्र कागज पर जल रंग से 1940 ईस्वी में चित्रकार अब्दुल रहमान चुगताई ने बनवाया था और ये टेम्परा और वॉश पद्धति में बना हुआ है। ये राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली में रखा गया है आज की डेट में, आप वहाँ पर जाकर के देख सकते हैं इस चित्र को। और इसके अंदर प्रेमातुर राधिका के मनोभावों को कलात्मक रूप से चित्रकार ने प्रस्तुत किया है। क्योंकि यहाँ पर ये संक्षिप्त नोट था तो हमने इस चित्र की डिटेलिंग नहीं की है। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर एट पर, मेघदूत चित्र में कलाकार ने क्या प्रदर्शित किया है? इस चित्र के रचनात्मक सौंदर्य पर प्रकाश डालिए। तो मेघदूत चित्र में चित्रकार राम गोपाल सॉरी हाँ तो मेघदूत चित्र में चित्रकार राम गोपाल विजयवर्गीय ने नीले आकाश में विशेष लयात्मकता के साथ उड़ते सफेद कपासी बादलों पर सवार प्रेमातुर यक्ष व यक्षिणी को वास्तविक रंग संयोजन से दिखाया है। यानी कि दो आकृति हैं, यक्ष और यक्षिणी। यक्ष मतलब पुरुष और यक्षिणी मतलब महिला। यक्ष के घुंघराले बाल हैं, कानों में मोतियों के कुंडल हैं, गले में मोतियों का हार है, बेहतरीन शारीरिक संरचना है, मुख पर मुस्कान है, हाथों और उंगलियों में कोमलता का एहसास, दाहिने हाथ में कमल पुष्प लिए हुए हरे रंग की विभिन्न आभाओं से अलंकृत वस्त्र उन्होंने पहने हुए हैं और इन सबको बहुत ही ज़्यादा बारीक रेखाओं से हमारे कलाकार ने दिखाया है। बात कर लेते हैं यक्षिणी की। तो यक्षिणी को यक्ष के पीछे यानी कि पीठ से सटकर बैठे हुए दिखाया है।
उसका दाहिना हाथ यक्ष के वक्ष पर इस तरह से रखा हुआ दिखाया है, मानो दो प्रेमी आलिंगन बद्ध हों। यक्षिणी के बाल सफ़ेद फूलों वाले जूड़े से बंधे हुए दिखाए गए हैं। उनके गले में मोतियों की माला, गुलाबी रंग के वस्त्र जिससे उन्होंने अपने वक्ष स्थल को ढका हुआ है, कमर के नीचे पीला आभायुक्त वस्त्र पहना हुआ है जिस पर सिलवटें दिखाई गई हैं, पैरों में पायल है, हाथों में बाजूबंद है और इसके साथ आंखों में प्रेम और होठों पर प्रसन्नता के भाव हैं। दोस्तों, इसी के साथ आपके इस चैप्टर का सॉल्यूशन यहाँ पर ख़त्म होता है। आशा करती हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बने रहें EXAMACHIEVEMENT के साथ।